Guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 13 फरवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें हम आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी PDF मटेरियल आपको हमारी Current affairs funda ऐप पर उपलब्ध हो जाएगा। और ये सभी कंटेंट है जो हम आपको PDF फॉर्मेट में प्रोवाइड कराते हैं। यदि आप हमारा PDF कोर्स बाय करना चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा। और यदि आपका कोई डाउट है हमारे इस कोर्स से संबंधित तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 11 फरवरी को पढ़े गए Current Affairs क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। 1500 करोड़ रुपए अलॉट किए गए हैं prime minister development initiative for north east PM DevINE के लिए। शांतिश्री धूलीपुड़ी पंडित ये फर्स्ट वुमेन वाइस चांसलर बन गई हैं जेएनयू की, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की। एस किशोर को स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि एसएससी का नया चेयरमैन बनाया गया है। इंस्टाग्राम ने भारत सहित तमाम कंट्रीज़ में टेक अ ब्रेक ये कैंपेन लॉन्च किया है। यूएनईपी ने एक एमओयू साइन किया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट के साथ, जिसके तहत ये महाराष्ट्र सरकार का माझी वसुंधरा कैंपेन में सहयोग प्रोवाइड कराएगा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने एक एमओयू साइन किया है आईजीएनसीए और एनसीएफ के साथ, किस लिए? रेड फोर्ट दिल्ली में आत्मनिर्भर भारत सेंटर फॉर डिजाइन के डेवलपमेंट के लिए। नितिन गडकरी को 18वां लेट माधवराव लिमाये अवार्ड से सम्मानित किया गया। यदि हम बात करें गोल्ड खरीदने की, तो यदि सेंट्रल बैंक की बात करें हम पूरे विश्व की, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इस इस मामले में सेकंड पोजीशन पर है, यानी कि दूसरे नंबर पर है यदि हम सेंट्रल बैंक की बात करें जो सबसे ज़्यादा गोल्ड खरीदते हैं। पुनौरा धाम जो कि बिहार में है, इसको स्वदेश दर्शन स्कीम के तहत रामायणा सर्किट में इंक्लूड किया गया है। बाकी आपको जानना चाहिए, अमेजॉन इंडिया ने एमओयू साइन किया है कर्नाटक स्टेट गवर्नमेंट के साथ, जिसके तहत ये रूरल वीमेन को एंटरप्रेन्योर्स बनाने में मदद करेगा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक हज़ारवीं जो ट्रिप है किसान रेल की, उसको हरी झंडी दिखाई, कहाँ से? सावदा महाराष्ट्र से आदर्श नगर दिल्ली के बीच। नीति आयोग ने फ़ोन पे, AWS और EY के साथ कोलेबरेट करके फिनटेक ओपन इस तरह की एक वर्चुअल समिट ऑर्गेनाइज की है 7 से 28 फरवरी के बीच। Jammu and Kashmir first union territory बन गया है जिसने national single window system NSWS के साथ इंटीग्रेट किया है।
भारत की अगर हम बात करें 2023-24 के लिए भारत का जो कोल प्रोडक्शन टारगेट है ये 1.2 बिलियन टन है। आपको बता दें 10,000 फीट की ऊंचाई पर वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट हाईवे टनल का रिकॉर्ड अटल टनल के पास गया है और इसको सर्टिफाई किया है वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स ने। वेस्टर्न रेलवे जोन ने हंड्रेड टेक्सटाइल ट्रेन को लोड किया है और इंडिया एग्री हो गया है श्रीलंका को कुछ सहायता देने के लिए, जिसके तहत श्रीलंका में unitary digital identity framework implement किया जाएगा, यानी कि आधार कार्ड की तरह ये इम्प्लीमेंट किया जाएगा। चलिए अब देखते हैं 13 फरवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs. तीसवां ईरान फजर इंटरनेशनल चैलेंज 2022 का खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है। So Tasnim Mir won the thirtieth Iran Fajr International Challenge 2022 title. जानेंगे इस न्यूज़ के बारे में। देखिए, इंडियन बैडमिंटन प्लेयर हैं तस्नीम मीर, इन्होंने तीसवां ईरान फजर इंटरनेशनल चैलेंज 2022 टाइटल जीत लिया है। इन्होंने इंडोनेशिया की यूलिया योसेफाइन सुशांतो को फाइनल में हराया है। आपको जानना चाहिए हाल ही में तस्नीम मीर न्यूज़ में रही, क्यों? क्योंकि ये फर्स्ट इंडियन बन गई हैं जिन्होंने अंडर 19 गर्ल्स सिंगल्स रैंकिंग में वर्ल्ड नंबर वन का स्टेटस प्राप्त किया है। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि तस्नीम मीर किस खेल से संबंधित है? आंसर होगा बैडमिंटन। टाटा ओपन महाराष्ट्र में युगल खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन डी है। So Rohan Bopanna and Ramkumar Ramanathan won doubles title at Tata Open Maharashtra. देखिए, भारतीय टेनिस प्लेयर्स हैं दोनों, इनकी जोड़ी है रोहन बोपन्ना और रामकुमार रामनाथन। तो इन्होंने हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के Luke Saville and John Patrick Smith को फाइनल में हराकर टाटा ओपन महाराष्ट्र जीत लिया है, जो कि पुणे में हुआ है। और आपको जानना चाहिए ये जो टाटा ओपन हुआ है इसका singles title Portuguese tennis player Joao Sousa ने जीता है। बाकी आपको जानना चाहिए रोहन बोपन्ना और रामकुमार रामनाथन हाल ही में न्यूज़ में थे, हमने एमसीक्यू फॉर्मेट में ही पढ़ा था, क्योंकि इन दोनों की जोड़ी ने एडिलेड डबल्स टाइटल भी जीता है। तो देखिए हाल ही में इन दोनों ने अपनी जोड़ी बनाई है साथ में खेलने के लिए, और पहला टाइटल उन्होंने ये जीता एडिलेड डबल्स टाइटल, और दूसरा भी उन्होंने ये जीत लिया है टाटा ओपन महाराष्ट्र। हाल ही में उष्णकटिबंधीय चक्रवात बत्सीराई किस द्वीप राष्ट्र से टकराया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है। Recently tropical cyclone Batsirai hit island nation Madagascar.
तो देखिए मेडागास्कर में टक टकराया है ये ट्रॉपिकल साइक्लोन बत्सिराई इसका नाम है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग ट्रॉपिकल साइक्लोन रहा और काफ़ी तबाही इसने मचाई यहाँ पर, जान माल की सब हानि हुई है। और हमने हाल ही में ये पढ़ा था दिसंबर की अगर हम बात करें कि साइक्लोन जवाद, इसने भी आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में काफ़ी इम्पैक्ट दिखाया था। और एक हमने पढ़ा था सुपर टाइफून राय, इसने फिलीपींस को हिट किया था। तो तीनों याद रखेंगे, Batsirai Madagascar, cyclone Jawad Andhra Pradesh Orissa और सुपर टाइफून राय फिलीपींस। आरबीआई वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2022 किस बीच मना रहा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है। The RBI is observing financial literacy week 2022 between February 14 to 18 2022। जानेंगे इस बारे में। देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया साल 2016 से ही फाइनेंशियल लिटरेसी वीक मनाता रहा है, जिसका पर्पस है कि जो युवा हैं, जो देश के और नागरिक हैं, उन्हें फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाए। तो अलग अलग थीम इसमें रहते हैं। इस बार 2022 का जो फाइनेंशियल लिटरेसी वीक है ये 14 से 18 फरवरी के बीच मनाया जा रहा है और इसका थीम रहेगा इस बार गो डिजिटल गो सिक्योर। बाकी आपको जानना चाहिए कि ये, हाँ, यहाँ पर आप ये याद रखें कब से मनाया जा रहा है, 2016 से ये मनाया जा रहा है। बाकी आपको जानना चाहिए जो फोकस रहेगा वो इन तीन चीज़ों पर रहेगा, तो convenience of digital transactions, security of digital transactions and protection of customers. Veteran उद्योगपति और बजाज ऑटो के पूर्व अध्यक्ष राहुल बजाज का निधन हो गया। वह किस नागरिक सम्मान के प्राप्तकर्ता थे? पद्मश्री, भारत रत्न, पद्म भूषण या फिर पद्म विभूषण। ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है। Veteran industrialist and former Bajaj Auto chairman Rahul Bajaj passed away recently. He was the recipient of Padma Bhushan. देखिए क्या होता है ना, जब आप वन लाइनर पढ़ते हैं ना इस तरह की न्यूज़, जैसे आपने वन लाइन पढ़ लिया पद्म भूषण, ठीक है, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से आ जाए तो आप कन्फ्यूजन हो जाता है। सब में, सबके लिए नहीं कहूँगा, पर कुछ बच्चों में कन्फ्यूजन होता है कि क्या पढ़ा था, पद्म तो याद है पर भूषण था, विभूषण था या श्री था। इसलिए मैंने आपके लिए तीन चार ऑप्शंस पढ़े हैं ताकि आपको जो है ये याद रहे कि हाँ और भी पद्म भूषण, पद्म विभूषण, इस तरह से कन्फ्यूजन हो सकता है। तो याद रखेंगे पद्मश्री, पद्मभूषण, पद्म विभूषण। तो सही आंसर इसका ऑप्शन सी है पद्म भूषण। ये जो है भारत रत्न, ये हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है, ठीक है, पहली पोजीशन पर है, ये आप याद रखेंगे।
तो देखिए, वेटरन इंडस्ट्रियलिस्ट और former Bajaj Auto chairman Rahul Bajaj, इनका हाल ही में तिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। उन्नीस सौ पैंसठ में इन्होंने कार्यभार संभाला था, जो बजाज ऑटो है ये, और निमोनिया के कारण इनका निधन हो गया है बारह फरवरी को। बाकी आपको जानना चाहिए, साल दो हज़ार छह से दो हज़ार दस के बीच में राज्यसभा के मेंबर भी रहे और साल दो हज़ार एक में इन्हें पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था, जो कि थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। तो थर्ड हाईएस्ट है ये पद्म भूषण। फर्स्ट क्या बताया मैंने आपको? भारत रत्न, और सेकंड क्या हुआ? पद्म विभूषण, थर्ड क्या हुआ? पद्म भूषण, और फोर्थ क्या हुआ? Padmashri. Financial year 23 budget में स्टार्टअप इंडिया सीड फंड योजना के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है। So 283.5 crore rupees have been allotted for Startup India Seed Fund scheme in the financial year 23 budget. देखिए, अगर हम बजट दो हज़ार बाईस तेईस की बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने startup India seed fund scheme के लिए दो सौ तिरासी दशमलव पाँच करोड़ रुपए यानी कि thirty seven point eight million US dollar allot किए हैं, एलोकेट किए हैं। आपको जानना चाहिए जो fund of funds for startups है, एफ एस, एफ एफ एस, इसे एक हज़ार करोड़ रुपए मिले हैं। आपको बता दें कि दस हज़ार करोड़ रुपए के कॉर्पस से, यानी कि इस फंड के साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये fund of funds for startups को सेटअप किया था। जैसे कि नाम से पता चल रहा है, fund of funds for startups, यानी कि स्टार्टअप्स को फंडिंग के लिए जो है रुपया है ये। इसको एडमिनिस्टर करता है, किसके अंतर्गत आता है ये? Small industries development bank of India, यानी सिडबी इस फंड को देखता है। तो इस तरह से भी क्वेश्चन आता है कि fund of funds for startups is administered by which agency. Options में आपको सेबी, सिडबी, आरबीआई ये सब मिल जाएगा। तो सही आंसर होगा सिडबी। तो दस हज़ार करोड़ रुपए के कॉर्पस से इसको स्थापित किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, ये आप याद रखेंगे। और इस बार fund of funds for startup को एक हज़ार करोड़ रुपए का जो है एलोकेशन मिला है। बाकी आपको जाना चाहिए जो स्टार्टअप इंडिया इनिशिएटिव है, इसका भी जो बजट अब पचास हज़ार रुपये और बढ़ा दिया गया है दो हज़ार बाईस तेईस के लिए। आपको जाना चाहिए startup India seed fund scheme, इसको उन्नीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को लॉन्च किया गया था, जिसके तहत जो स्टार्टअप्स हैं उनको अपने कंसेप्ट प्रूफ के लिए फंडिंग दी जा सकती है, प्रोटोटाइप डेवलपमेंट के लिए, प्रोडक्ट ट्रायल्स के लिए, मार्केट एंट्री के लिए और कमर्शलाइजेशंस के लिए। कौन सा bank India first life insurance में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की इक्कीस प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण करेगा? सही आंसर ऑप्शन बी है। So Bank of Baroda will acquire twenty one percent stake of Union Bank of India in India First Life Insurance.
तो देखिए, बैंक ऑफ बड़ौदा ने कहा है कि ये यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की जो 21% स्टेक है इंडिया फर्स्ट लाइफ इंश्योरेंस में, इसको एक्वायर करेगा। और जब ये डील पूरी हो जाएगी उसी के साथ बैंक ऑफ बड़ौदा के 65% स्टेक हो जाएंगे इंडिया फर्स्ट लाइफ में, यूनियन बैंक के 9% और कार्मेल पॉइंट इन्वेस्टमेंट इंडिया के 26% स्टेक रहेंगे। हीरो इलेक्ट्रिक ने खुदरा वित्त के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है। Hero Electric has tied up with State Bank of India for retail finance. तो रिटेल फाइनेंस के लिए हीरो इलेक्ट्रिक ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ टाई अप किया है, यानी कि हीरो इलेक्ट्रिक मतलब हीरो की कोई आप इलेक्ट्रिक बाइक या कुछ खरीदना चाहते हैं तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से आपको लो इंटरेस्ट पर लोन मिल जाएगा, फाइनेंस की सुविधा मिल जाएगी। बाकी अगर हम एसबीआई की बात करें तो एसबीआई हाल ही में न्यूज़ में रहा, काफ़ी अच्छी खबरों के लिए न्यूज़ में रहा है। देखते हैं, एक तो ये कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने international clearance corporation, India international clearing corporation यानी कि आईआईसीसी, इसमें 10% स्टेक एक्वायर किए हैं। कर्नाटक गवर्नमेंट ने एनपीसीआई और एसबीआई के साथ पार्टनरशिप में ई रूपी को इम्प्लीमेंट और इनेबल किया है। अगर हम बात करें नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग के थ्रू 5 लाख रुपए तक के यदि आईएमपीएस ट्रांजैक्शंस किए जाते हैं तो उस पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कोई भी चार्ज नहीं लेगी। और हाल ही में आपको हमने पढ़ा है कि रेड फोर्ट दिल्ली में आत्मनिर्भर भारत सेंटर फॉर डिजाइन को डेवलप करने के लिए एसबीआई ने एनसीएफ और आईजीएनसीए के साथ एक एमओयू साइन किए हैं। ये सभी हमने जो है अपने एमसीक्यू फॉर्मेट में पढ़ा है, ये आपके रिवीजन पर्पस के लिए यहाँ पर बताया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हुआई ने किस दूरसंचार ऑपरेटर से 150 करोड़ रुपए का दूरसंचार अवसंरचना विस्तार अनुबंध प्राप्त किया? सही आंसर ऑप्शन डी है। So Huawei has packed a rupees 150 crore telecom infrastructure expansion contract from telecom operator Bharti Airtel. तो देखिए चाइनीज़ कंपनी है हुआवे, आप सभी जानते हैं। तो 150 करोड़ रुपए का टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्ट इसने भारती एयरटेल से प्राप्त किया है। तो भारती एयरटेल का जो नेशनल लॉन्ग डिस्टेंस नेटवर्क है उसी के तहत ये डील साइन की गई है। बाकी आपको जानना चाहिए, हाल ही में हमने पढ़ा था कि भारती एयरटेल और ह्यूजेस इन दोनों ही कंपनीज ने एक जॉइंट वेंचर बनाया जिसके तहत ये भारत में सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस प्रोवाइड करेंगे। प्रवीण कुमार सोबती, जिनका हाल ही में निधन हो गया, ने टेलीविजन श्रृंखला महाभारत में कौन सा किरदार निभाया था? भीम का, अर्जुन का, युधिष्ठिर का या फिर द्रोणाचार्य का? सही आंसर ऑप्शन ए है। Praveen Kumar Sobti who passed away recently played Bhim character in television series Mahabharat.
तो देखिए प्रवीण कुमार सोबती ये इंडियन हैमर रहे हैं, डिस्कस थ्रोवर रहे हैं, फिल्म एक्टर रहे हैं, पॉलिटिशियन रहे हैं और बीएसएफ में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स में सोल्जर भी रहे हैं। आपको जानना चाहिए इन्होंने एशियन गेम्स में फोर मेडल्स जीते हैं, जिनमें कि दो गोल्ड मेडल्स हैं। इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में सिल्वर मेडल जीते हैं और दो ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट भी किया है। बतौर एक्टर इन्होंने कई हिंदी फिल्म्स में भी काम किया और बी आर चोपड़ा की जो टेलीविज़न सीरीज़ है महाभारत, जो कि 1988 में शुरू हुई थी, उसमें इन्होंने भीम का कैरेक्टर भी निभाया। आपको जानना चाहिए साल 2013 में दिल्ली लेजिस्लेटिव इलेक्शंस में आम आदमी पार्टी से भी लड़े पर हार गए। उसके बाद 2014 में इन्होंने भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर लिया था। बात करें यदि इनके स्पोर्ट्स कैरियर की तो 1966 और 1970 के एशियन गेम्स में इन्होंने गोल्ड मेडल जीते डिस्कस थ्रो में और इन्होंने सिल्वर मेडल जीता 1966 के कॉमनवेल्थ गेम्स जो कि किंगस्टन में हुए और 1974 के एशियन गेम्स जो कि तेहरान में हुई, यहाँ भी सिल्वर मेडल जीता। साथ ही इन्होंने 1968 समर ओलंपिक्स और 1972 समर ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट भी किया। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद यानी एनसीईआरटी के नए निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है। So Dinesh Prasad Saklani has been appointed as the new director of the National Council for Educational Research and Training. तो एनसीईआरटी के नए जो डायरेक्टर हैं इनका नाम है दिनेश प्रसाद सकलानी। ये एचएनबी गढ़वाल यूनिवर्सिटी से हैं और ऋषिकेश सेनापति इनको इन्होंने रिप्लेस किया है। बाकी आपको एनसीईआरटी के बारे में जानना चाहिए कि हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में इसकी स्थापना 1961 में हुई थी। किस अभिनेता को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है। So actor Akshay Kumar has been announced as Uttarakhand brand ambassador. तो उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं अक्षय कुमार। और हम जानते हैं साल 2021 में क्रिकेटर ऋषभ पंत जो कि रुड़की से आते हैं, यहीं को बिलोंग करते हैं, इनको भी उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। निम्बस हेल्थ का अधिग्रहण करने के लिए किस फार्मा कंपनी ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन डी है। So pharma giant Doctor Reddy's Laboratories has signed an agreement to acquire Nimbus Health. तो डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरी इसने एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसके तहत ही जर्मनी बेस्ड निम्बस हेल्थ को एक्वायर करेगी। इसी के साथ निम्बस जो है ये डॉक्टर रेड्डीज की होली ऑन सब्सिडरी के रूप में ऑपरेट करेगी। आपको जानना चाहिए डॉक्टर रेड्डीज की लैब डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज इसके सीईओ एरेस इजरायली है, फाउंडर्स है कलाम अंजी रेड्डी, हेडक्वार्टर्स हैदराबाद में है।
पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सही आंसर ऑप्शन बी है। So Tarun Kumar has been appointed as chairman of the Petroleum and Natural Gas Regulatory Board. तो फॉर्मर ऑयल सेक्रेटरी हैं तरुण कुमार, इनको Petroleum and Natural Gas Regulatory Board के हेड के रूप में नियुक्त किया गया है। विश्व रेडियो दिवस 2022 जो कि 13 फरवरी को मनाया जा रहा है, इसका थीम क्या है? सही आंसर ऑप्शन बी है। So radio and trust is the theme for the World Radio Day 2022। तो हर साल 13 फरवरी को वर्ल्ड रेडियो डे मनाया जाता है। 3 नवंबर 2011 को यूनेस्को ने डिसाइड किया था कि हम वर्ल्ड रेडियो डे 13 फरवरी को मनाएंगे। साल 2022 में इसका थीम रहेगा रेडियो एंड ट्रस्ट। बाकी तीन सब थीम्स भी हैं यहाँ पर, trust in radio journalism, trust and accessibility और trust and viability of radio stations. तीन सब थीम्स हैं इसके। आगे बढ़ेंगे। विज्ञान में महिला और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन ए है। So International Day of Women and Girls in Science is celebrated on February 11। तो 11 फरवरी को मनाया जाता है International Day of Women and Girls in Science. साल 2022 में इसका थीम रहेगा equity, diversity and inclusion, water unites us. राष्ट्रीय महिला दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। So National Women's Day is celebrated on February 13। तो देखिए सरोजिनी नायडू के बर्थडे को हम नेशनल वीमेंस डे के रूप में मनाते हैं हर साल 13 फरवरी को। इनका जन्म 13 फरवरी अट्ठारह सौ उनासी एटीन सेवेंटी नाइन में हुआ था और इनके निकनेम भी है नाइटिंगेल ऑफ इंडिया, भारत कोकिला। ठीक है, अपनी पोएम्स की वजह से इस नाम से इनको जाना जाता है। कई सारे इनके वर्क हैं, हम देख सकते हैं। गोल्डन थ्रेशोल्ड तो कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है किसके द्वारा लिखी गई है। The Bird of Time, Songs of Life, Death and the Spring, पूरी है ये The Bird of Time, Songs of Life, Death and the Spring. The Broken Wings कई बार पूछा जाता है, Songs of Love, Death and the Spring, और The Gift of India, The Sceptred Flute, Song of India, Kitabistan, The Indian Weavers. यहाँ से आपको जानना चाहिए कि यूनाइटेड प्रोविंस की ये फर्स्ट विमेन गवर्नर रही। यूनाइटेड प्रोविंसेस मतलब जो प्रेजेंट उत्तर प्रदेश है उसी को पहले बोला जाता है यूनाइटेड प्रोविंसेस। आपको जानना चाहिए इंटरनेशनल कांग्रेस आईएनसी की ये 1925 में प्रेसिडेंट भी बनी और महात्मा गांधी द्वारा जो 1942 को क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च किया गया था उसमें भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया और 21 मंथ्स के लिए इनको इम्प्रिजनमेंट मिला था।
महत्वपूर्ण फैक्ट आपको जानना चाहिए, इन्होंने मोहम्मद अली जिन्ना को ambassador of Hindu Muslim unity करार दिया था, यानी हिंदू मुस्लिम एकता का अम्बेसडर इन्होंने मोहम्मद अली जिन्ना को बताया था। ये वाला जो फैक्ट है, यदि आप स्टेट पीसीएस या एसएससी के एग्ज़ाम, इस तरह के एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, स्टेट का कोई एग्ज़ाम है उसकी तैयारी करते हैं, तो ये वाला क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है। स्टेट पीसीएस पर तो कई बार पूछा गया है, मध्य प्रदेश पीसीएस में पूछा गया, उत्तर प्रदेश पीसीएस में भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो इसको आप याद रखेंगे। ऐसा पूछा जाता है कि किसने मोहम्मद अली जिन्ना को ambassador of Hindu Muslim unity कहा था, सही आंसर सरोजनी नायडू है। चलिए अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Khelo India scheme allocation increase 8% in budget 2022-23. Which country has the largest network of Ramsar sites in South Asia? Answer is India. Bata India Limited has recently roped in which Bollywood actress as its brand ambassador? Answer is Disha Patani. Who took charge as chairperson of Insolvency and Bankruptcy Board of India in New Delhi? Answer is Ravi Mittal. The Chauri Chaura incident took place on 4th February 1922 at Chauri Chaura at the Gorakhpur district of the United Provinces. और आप में से कई एस्पिरेंट्स बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहे। चलिए आज के इंग्लिश के शब्द हम देखेंगे। Mumba pips Thalaivas boost playoff hopes. एक और न्यूज़ देखेंगे। Babar Azam pips David Malan to become number one T twenty batter in ICC rankings. तो न्यूज़ पढ़कर तो आप समझ जा रहे होंगे कि क्या मतलब है, और शब्द है हमारा पिप। लेकिन अगर ऐसे आपको दिख जाए तो आप नहीं बता सकते कि इसका मतलब क्या होता है, इसलिए काफ़ी अच्छा शब्द है और इसको आप यूज़ भी कीजिएगा, ठीक है। कई बार आपको न्यूज़पेपर में देखने के लिए मिलेगा। पिप का मतलब होता है बहुत कम मार्जिन से किसी को पीछे छोड़ देना। To beat someone either by a very small amount और right at the end of a competition. आप बिल्कुल नेक टू नेक चल रहे हैं किसी कंपटीशन में, है ना, और लास्ट में बाजी आप मार कर ले जा लें, उसको बोलते हैं पिप, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मुंबा, यू मुंबा पिप्स थलाइवास, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बात हो रही है, कबड्डी की बात हो रही है। इन्होंने पिप कर दिया, मतलब कि देखो ना पैंतीस तैंतीस से हराया, क्लोज मार्जिन है ना, दो पॉइंट का अंतर है बस, पैंतीस तैंतीस, तो काफ़ी क्लोज रहा गेम, इसलिए पिप्स लिखा है यहाँ पर, ठीक है। कोई वैसा वायलेंट सा कोई शब्द यूज़ नहीं किया हराने के लिए, ठीक है। जैसे रिप्स थ्रू नहीं लिखा, एक होता है रिप्स थ्रू, तो उसका मतलब होता है कि बहुत बुरी तरह से हराना, ठीक है। तो यहाँ पर पिप्स लिखा है, यानी कि बहुत स्मॉल मार्जिन से मुंबा ने थलाइवास को हराया है। Babar Azam pips David Malan to become number one T twenty batter in ICC rankings. तो बाबर आजम ने डेविड मलान को पिछाड़ पछाड़ कर number one T twenty batter बन गए आईसीसी रैंकिंग्स में। तो यानी कि इन दोनों के पॉइंट्स में ना काफ़ी कम अंतर रहा होगा, ठीक है। और इन, इन्होंने बाबर आजम ने पिप्स कर दिया, यानी कि वो पीछे छोड़ दिया है।
यहाँ भी देख सकते हैं, I got through to the final interviews but I was pipped at the post by a candidate with better qualifications. ठीक है, तो फाइनल स्टेज में मैं किसके द्वारा पिप्ड हुआ? जो कैंडिडेट की बेटर क्वालिफिकेशन थी उसके द्वारा। चलिए यहाँ पर देखते हैं, two years on hope eludes riot victims kin. तो देखिए हमारा शब्द है इल्यूट। इल्यूट का मतलब क्या होता है? If something that you want eludes you, you do not succeed in achieving it. मान लीजिए आप किसी चीज़ को चाहते हैं और वो चीज़ आपको एल्यूट करती है, इसका मतलब आप उसे पाने में सफल नहीं हो पा रहे हैं। जैसे यहाँ पर देखें, the gold medal continues to elude her. जो गोल्ड मेडल है वो इल्यूड हर लिखा है ना यहाँ पे, इसका मतलब अभी भी इसकी खोज जारी है, इस गोल्ड मेडल की खोज जारी है, अभी इसको मिला नहीं है। The gold medal continues to elude her. They had minor breakthrough but real success eludes eluded them. ठीक है, उनके पास अच्छा ब्रेक थ्रू मिल गया था, लेकिन जो रियल सक्सेस है वो अभी भी उनसे दूर है। रियल सक्सेस इल्यूडेड देम। यहाँ पर देखिए, अभी आप जानते हैं जो दिल्ली में जो दंगे हुए थे उस पर न्यूज़ है। ठीक है, किसी मुस्लिम फैमिली के बारे में है कि उनके परिवार का कोई मर गया था, तो उसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी जा रही है कि ऐसा लगता है कि पुलिस वाले ने ही उसको मारा था, इसलिए कोई उसकी सूद नहीं ले रहा है। तो यहाँ पर लिखा है two years on hope eludes riot victims kin. Riot मतलब दंगे, किन मतलब कि जो इस दंगों में जिसकी डेथ हुई है उसके जो बच्चे हैं, बच्चे हैं या फिर जो भी उसकी बीवी बच्चे ये सब हैं, उसको बोलते हैं किन। तो देखिए दो साल हो गए हैं, होप इल्यूट्स यानी कि जो आशा है ना वो अब वो भी ख़त्म हो गई है। होप इल्यूट्स, ये आप याद रखेंगे, होप इल्यूट्स यानी कि जो आशा है वो भी अब काफ़ी दूर होती जा रही है। जो इनकी आशा है कि हमें न्याय मिलेगा वो इल्यूड होती जा रही है। If something that you want eludes you, you do not succeed in achieving it, यानी कि जो आशा थी इनकी वो भी अब ख़त्म होती जा रही है, क्योंकि कोई सुध नहीं ले रहा है कि क्या हो रहा है, केस में क्या चल रहा है। देखिए सब मेरा केवल मकसद ये रहता है कि आपको जो है इनसे रूबरू कराया जाए कि शब्द किस तरह से यूज़ होते हैं, और डेली इंग्लिश न्यूज़पेपर में आपको ये शब्द मिलते रहते हैं। तो इनको आप खुद से, अगर कोई चीज़ होती है ना, अगर आप खुद से सीख चाह रखते हैं सीखने की, अब मैं आपको यहाँ से बता के चला जाता हूँ, लेकिन अंदर से आप नहीं चाहते, आप वही मान कर बैठे हैं कि क्या करेंगे इंग्लिश का, है ना, ऐसे नहीं चलेगा काम। देखिए इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको बता दूँ बहुत खूबसूरत लैंग्वेज है।
इसमें जितना इंटरेस्ट लेंगे उतना आप सीखते जाएंगे। तो खुद से भी इनके सेंटेंसेस बनाया कीजिए। पिप्स देखिए कितना प्यारा शब्द मैंने आपको बताया, कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो आप इसको। इल्यूट को यूज़ कर सकते हो, है ना, ये अच्छा शब्द है। आपको इंग्लिश में आपको मिल जाएंगे सब शब्द जो आप पैराग्राफ वगैरह पढ़ते हैं एग्ज़ाम में। चलिए खैर आगे आपकी मर्जी है। बाकी ये भी आप देख सकते हैं, इल्यूट का मतलब ये, ये भी होता है to not be caught by someone. आप यदि किसी द्वारा पकड़े भी नहीं जा रहे हैं उसको भी इल्यूट बोलते हैं। जैसे they eluded the police by fleeing, ठीक है, तो वे भाग गए जिसके कारण उन्होंने पुलिस को इल्यूट कर दिया, यानी कि चकमा दे दिया, पुलिस से पकड़े नहीं गए। अब देखते हैं आज के assignment question. Who has been appointed as Pfizer India chairman? Who has become the first women director on India Oil Board? Indian Oil Board, Indian Oil का जो बोर्ड है, है ना, उसमें फर्स्ट वुमेन डायरेक्टर कौन है बताना है। Khadir Bet island is located in which state, बताइएगा। ये क्वेश्चन, ये जो खादिर बेट आइलैंड है क्यों फेमस है, क्या है यहाँ पर, ये बताइएगा, और किस जगह है तो बताना ही है। Who joined Rockefeller Capital Management as managing director and chairman? और लास्ट क्वेश्चन है, name the principal director general of Bureau of Outreach and Communication who was conferred with the national award by Election Commission of India for raising electoral participation during 2021-22। तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you guys.